जय माता दी मित्रों, मैं हूं पंडित प्रकाश जोशी और आज हम चर्चा करने वाले हैं नीलम रत्न के बारे में। देखिए, नीलम को नीलमणि, BlueSapphire और नीला भी कहा जाता है। ये जो है भारत, श्रीलंका, अफगानिस्तान, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका में पाया जाता है। नीलम के अंदर एल्यूमिनियम ऑक्साइड खनिज होता है जो ऊर्जा का कुचालक होता है, इसे धनात्मक भी कह सकते हैं। और एल्यूमिनियम ऑक्साइड होने से ये क्या होता है, ऊर्जा का धनात्मक हो जाता है, इसलिए जल्दी इफेक्ट करता है और गर्म रत्न होता है। और नीलम जो है वो बैगनी, नीला, पानी के रंग का, का या रॉयल ब्लू किस्म का पाया जाता है। सबसे अच्छा जो नीलम जो होता है वो कश्मीर का होता है। नीलम के क्या प्रभाव होते हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, अगर आप रोगों को दूर करने के लिए नीलम रत्न पहन रहे हैं तो चार रत्ती से कम आपको धारण करना चाहिए। खासकर हड्डियों से संबंधित रोग, डिप्रेशन से संबंधित रोग या आप आप किसी निर्णय शक्ति से संबंधित रोगों के लिए काफ़ी लाभदायक होता है। यदि नीलम आप पाँच रत्ती से ऊपर पहनते हैं तो वो ज्योतिष में काम करता है और पाँच रत्ती से नीचे पहनते हैं तो वो बीमारियों के लिए काम करता है या ज्वेलरी के लिए काम करता है, उसका कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता। इसलिए ज्योतिष के हिसाब से अगर आपको नीलम का लाभ लेना है तो पाँच रत्ती से ऊपर का पहनना पड़ेगा। देखिए, नीलम जो है वो वो सात दिन के अंदर अपने अच्छे और बुरे परिणाम दिखा देता है। नीलम धारण करने से व्यक्ति जो है निडर हो जाता है और वाणी में परिपक्व हो जाता है या प्रवीण हो जाता है। और नीलम किन लोगों को सूट करता है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, अगर आपकी कुंडली के अंदर शनि लगन में बैठा है, द्वितीय भाव में बैठा है, पंचम भाव में बैठा है, नवम में बैठा है, दसम में बैठा है या एकादश भाव में बैठा है, तो ऐसे व्यक्तियों को नीलम बहुत सूट करता है। और राशि की बात कर ले तो वृषभ राशि, मिथुन राशि, कन्या राशि, makar rashi और कुंभ राशि वालों को नीलम 90% अच्छा इफेक्ट देता है। तुला राशि, धनु राशि और मीन राशि वालों को नीलम पहनने से 72% अच्छा रिजल्ट मिलता है। उसी प्रकार से मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि और वृश्चिक राशि वाले अगर नीलम पहन ले तो उनका डिमोशन हो जाता है, कहीं ना कहीं उनके वाद विवाद झगड़े हो जाते हैं। तो इन राशि वालों को नीलम पहनने से नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। और पांचवी बात मित्रों कि आप जब भी नीलम पहनते हैं तो याद रखिएगा कि नीलम सूट करने के लिए आपको अपने माता-पिता, अपनी स्त्री, अपनी बहन की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। यदि आप रिस्पेक्ट नहीं करेंगे स्त्रियों की तो नीलम आपको बहुत नेगेटिव रहेगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, पांचवें पॉइंट के अंदर ही दूसरा जो पॉइंट है वो है कि नीलम को हमेशा चांदी या अष्ट धातु में धारण करें। कुछ लोग उसको सोने में धारण कर लेते हैं जो कि उनके लिए बहुत नेगेटिव हो जाता है। ऐसे में क्योंकि नीलम जो है ऊर्जा का धनात्मक है और सोना भी ऊर्जा का धनात्मक है, तो ऊर्जा जो बहुत ज़्यादा बन, बनने लगेगी, जिस कारण से आपको क्रोध बहुत ज़्यादा आने लगेगा, आप गाड़ी तेज़ चलाने लगोगे, एक्सीडेंट के चांस ज़्यादा बन जाएंगे या लड़ाई झगड़ा, आप किसी की बात को टॉलरेट नहीं कर पाओगे। तो अक्सर क्या हो जाता है कि जो व्यक्ति नीलम को सोने में धारण करता है वो इम्पेशेंट हो जाता है। तो ऐसे में आपको नीलम को चांदी या अष्टधातु में धारण करना चाहिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, दीजिए मुझे इजाज़त। जय माता।